How to fix WiFi connection slow after update iOS 17.3। जी हाँ दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपके iPhone का जो WiFi connection है वो स्लो हो गया है, आपने जब, अ, 17.3 पे अपने iPhone को अपडेट किया है, तो चलिए आज हम बात करते हैं कैसे आप अपने WiFi connection को, अ, जो स्पीड है उसको फास्ट कर सकते हैं अपना, अगर आपने अपडेट किया है उसके बाद स्लो हो गया है तो। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले दोस्तों, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो पसंद वीडियो को लाइक जरूर करिएगा। सबसे पहले आपको यहाँ पे अपने सेटिंग्स को ओपन करना है। ओपन करने के बाद जनरल पे आना है। आने के बाद यहाँ पे सॉफ्टवेयर अपडेट का ऑप्शन आपको एक बार चेक कर लेना है कि क्या आपका जो iPhone है, आपका जो डिवाइस है, ये, आ, लेटेस्ट वर्जन पे अपडेट है या नहीं है। अगर कोई अपडेट आपके में शो कर रहा है तो उसको आपको अपडेट कर लेना है, क्योंकि अगर आपका फ़ोन लेटेस्ट वर्जन पे अपडेट नहीं होगा तो उसमें भी जो आपका WiFi connection है वो स्लो हो जाता है, उस पर इम्पैक्ट करता है और वो, आ, कनेक्शन जो है रेगुलरली वर्क नहीं कर पाता है। तो सबसे पहले तो आपको ये कर लेना है। अगला आगे हम बात कर लेते हैं कि आगे क्या करना है आपको। यहाँ पे आपको सेट, आ, WiFi connection को आपको ओपन कर लेना है। यहाँ पे आपको तीनों ऑप्शन शो कर रहे होंगे, WiFi connection और आपका मोबाइल नेटवर्क, यहाँ पे ब्लूटूथ। आपको तीनों को एक बार बंद करना है। उसके बाद फिर से आपको यहाँ पे अपने WiFi connection को ओपन कर लेना है। ओपन जैसे करेंगे तो यहाँ से अगर आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है तो बेटर है, अगर नहीं सॉल्व होता है तो यहाँ पे अगला जो प्रोसेस है मैं आपको बता देता हूँ। आपको यहाँ पे सेटिंग्स में आना है। सेटिंग्स में आने के बाद यहाँ पे आपको WiFi connection का ऑप्शन आ रहा होगा, आपको इस पर सिंपली टैप करना है। इस पर जैसे आप टैप करेंगे तो यहाँ पे आपका जो, अ, जितने भी आपके नेटवर्क है वो WiFi connection है वो यहाँ पे आपको शो करेंगे। करना क्या होगा, आपको यहाँ पे आपको एक बार रीचेक कर लेना है कि क्या जो आपका WiFi connection है आपका, अ, ठीक तरह से कनेक्टेड है या नहीं है। आपको यहाँ पे दो WiFi connection दिख रहे होंगे। देखिए सेम नेम का यहाँ पे दो WiFi connection है, एक तो नॉर्मल कनेक्शन है, फोर जी कनेक्शन है और दूसरा यहाँ पे फाइव जी कनेक्शन है। तो आपको मेक श्योर कर लेना है कि आपका जो WiFi connection है इसको आपको अगर फोर जी मोड पे होगा तो इसको आपको फाइव जी पे कर लेना है। आपको यहाँ पे अपना जो WiFi पासवर्ड है वो आपको इंटर कर देना है। WiFi पासवर्ड जब आप इंटर कर देंगे तो यहाँ पर जो आपका WiFi connection है वो फाइव जी पे ऑटोमेटिक अपलोड हो जाएगा। इसके बाद आपका जो WiFi connection है अगर वो स्लो होगा तो यहाँ से स्पीड उसका फास्ट हो जाएगा और आपका जो नेटवर्क है वो फाइव जी नेटवर्क यहाँ पे फोर जी से ज़्यादा स्पीड देता है। तो इतना करने के बाद आपका अगर अभी भी ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता है तो आपको अगला जो स्टेप मैं बता देता हूँ कि यहाँ पे आपको अपने इसी फंक्शन पे रहना है। यहीं पे आपको यहाँ देखने को मिल जाएगा आई बटन, सिंपल आपको इस पर क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको अपने जो पासवर्ड आपको शो करेगा इसको आपको यहाँ से कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद आपको, अ, यहाँ पे अपने पासवर्ड को क्या करना है, आपको यहाँ पे, अ, फॉरगेट का ऑप्शन आ जाएगा, आपको अपने पासवर्ड को फॉरगेट कर देना है। यहाँ पे देखिए फॉरगेट जिस नेटवर्क का ऑप्शन आ रहा है आपको इसको फॉरगेट कर देना है। फॉरगेट करने के बाद यहाँ पे आपको करना क्या है, आपको देखेंगे आपका जो WiFi नेटवर्क है यहाँ से रिमूव हो गया है। अब आपको यहाँ पे करना क्या है, आपका WiFi नेटवर्क आपको फिर से यहाँ पे ऑटोमेटिक शो कर जाएगा। देखिए इस तरह से इस पर आपको सिंपली टैप करना है। टैप करने के बाद आपको अपना पासवर्ड फिर से इंटर करना है।
इंटर करने के बाद आपको अपना आपको सेम इंटरनेट नेटवर्क एक बार फिर से लॉगिन कर लेना है। इसके बाद आपका ये प्रॉब्लम यहाँ से 100% सॉल्व हो जाएगा। आपका जो WiFi का जो कनेक्शन है वो स्लो हो गया था, इतना प्रोसेस अगर आप फॉलो कर लेंगे तो आपका ये नेटवर्क यहाँ प्रॉब्लम आपको यहाँ से सॉल्व हो जाएगा। आपका जो WiFi connection है उसका जो स्पीड है ऑटोमेटिक फास्ट हो जाएगी।